हेलो इस्टूडेंट तो स्वागत आपका श्रगल स्टडी अकाडमी में तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे दिवगात समिकरन और इसमें हम लोग प्रसनावली चार दसमलों तीन करेंगे जिसमें प्रसन संख्या हमारा साथ से स्टाट होगा और बाकि सभी वीडियो मैंने प्लेयलिष्ट में डाल दिया है तो वहाँ से आप अपना प्रेप्रेश्र कर सकते ह्ए तो आए क्प्रसन संख्या साथ देखते हैं तो माल लेते हैं पाली संख्या यक्स है तथा दूसरी संख्या वाई है तो यहाँ पर हमने वही लिख दिया दोस्तों अब प्रस्ण के एकोर्डिंग हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर दिखिए बोलना है कि सबसे पहले के दो संख्याओं के वर्गों का अंतर यानि वर्ग मतलब स्क्वाईर करके यक्स का स्क्वाईर और वाई का स्क्वाईर दोनों को करके फिर उसका अंतर एकस्वाईर है अंतर का मतलब होता है घटाना यानि यक्स स्क्वाईर मैनेस वाई स्क्वाईर is equal to कितना है तो 180 के बराबर है ये इसको हम लोग समिकरा नंबर एक भी कह सकते हैं है ना और ये हमारा सर्थ नंबर पहले से आया है यहाँ पर आप लगा भी सकते हैं सर्थ नंबर फर्ष्ट राइट आगे देखते हैं बोल रहा है कि छोटी संख्या का वर्ग यानि छोटी संख्या क्या है वाई तो सर्थ नंबर दूसरे का अनुसर तो यहाँ पर सर्थ नंबर सेकेंड कह रहा है दोस्तों छोटी संख्या का वर्ग यानि कि छोटी संख्या हमारा वाई तो यह हम लोग लिखेंगे y का square बराबर है छोटी संख्या का बढ़ी संख्या के आठ गुना है यहाँ पर केवल खली बढ़ी संख्या का बात कर रहा है तो यक्स का क्या है आठ गुना है का मतलब होता है गुना और इसके साथ हमने 8 का गुना का दिया मैं इस कुल मिलाकर यहे कि y square क्इसके बराबर होगा आठ यक्सके बराबर इसको मह लेते हैं समिकरण नमबर 2 अब देखिए y square का मान समिकरण 1 में रख देते है तो यहाँ पर लिखेंगे समिकरण 1 से किस से दोस्तो समिकरण 1 से समिकरण 1 दिया हुए x square और minus y square का मान कितना है 8x तो यहाँ पर रख देंगे हम लोग 8x बराबर उधर क्या है 180 plus का इधर आएगा तो minus का हो जाएगा 180 बराबर का 0 अब देखिए filterization करते हैं तो x square का गुणा करेंगे 180 में तो 180 x square अब अगर इसे आप तोड़ते हैं तो बहुत ही असान है देखिए x square minus 18x कर देंगे और plus कर देंगे 10x तो 18 में से 10 घटेगा तो बचेगा minus का 8 और गुणा कर देंगे तो 180 आजाएगा यह minus क्या है 180 बराबर कितना हो जाएगा 0 इन दोनों में से common करें x common हो जाएगा तो क्या बचेगा x minus 18 यहाँ पर क्या बचेगा x और यहाँ पर क्या बचेगा minus का 18 is equal to 0 अब देखिए यह वाला portion दोनों एक में ले लेते हैं हम लोग x plus 10 और एक हम लोग इन दोनों में से रख लेते हैं यानि common भी हम लोग कर सकते हैं दोनों में से right x minus 18 बराबर कितना है 0 यानि minus 10 और दूसरा x minus 18 जो है 0 के बराबर है तो x का मान कितना आ जाएगा 18 यानि यहाँ पर देखा जाए तो पहली संख्या हमारे पास x था और x का मान दो आये हैं 10 और 18 तो आईए अब हम लोग दूसरी संख्या भी ग्यात कर लेते हैं इसलिए यहाँ पर लिखेंगे कि जब x बराबर 18 हो जब x बराबर 18 हो तब दूसरी संख्या कहां से लेंगे दोस्तों यहाँ से तो y square बराबर क्या था हमारा 8 x, x का मान हमने रखा 18 है ना 18 8 है 144 और square भी देंगे तो रूट चड़ जाएगा यानि y का जो मान है आजाएगा आपका प्लस मानेस 12 और प्लस मानेस 12 जो है possible है क्यों क्योंकि 12 का square कीजिए या मानेस 12 का square कीजिए आपको क्या मिलेगा 144 से ही मिलेगा चलिए अब दूसरा देख लेते हम लोग तो y x बराबर मानेस 10 पर जब y x बराबर मानेस 10 है तब हम y square बराबर आठ गुने y x का मान रखे अगर मानेस 10 तो ये आ रहा है मानेस का 80 जो की possible नहीं है किसी भी संख्या का वर्ग मानेस में नहीं आ सकता है रिडात्मक नहीं हो सकता है तो is equal to not होगा तो कहने का मतलब है कि क्या होना चाहिए तो पहली संख्या 18 होना चाहिए और दूसरी संख्या 12 होना चाहिए है तो यहाँ पर लिख देंगे इसलिए पहली संख्या पहली संख्या बराबर 18 और दूसरी संख्या बराबर क्या हो जाएगा दूसरी संख्या बराबर 12 हो जाएगा है न तो यहाँ पर बड़ी संख्या 18 भी कह सकते छोटी संख्या 12 तो यह आपका एंसर हो जाता है दोस्तों चलिए next question देखते हैं प्रसन संख्या हमारा आठवा कह रहा है दोस्तों एक रेल गाड़ी एक समान चाल से 360 किलो मेटर की दूरी तै करती है यदि यह चाल 5 किलो मेटर प्रती घंटा अधिक होती तो वह उसी यातरा में एक घंटा कम समय लेती रेल गाड़ी की चाल गयाद कीजिए तो यहाँ पर ध्यान दीजेगा यहाँ पर बोल रहा है कि पहले कि यह मान लिजे कि 360 किलो मेटर है यहाँ से यहाँ तक का दूरी है ना 360 किलो मेटर पूरा दूरी है अब बोल रहा है कि हम मान के चलते हैं कि माना कि रेल गाड़ी का जो लाश्ट में बोल रहा है गयात करने लिए उसी को लेट कर लेते हैं तो मानेंगे हम लोग कि रिलगाडी की चाल बराबर x km प्रति आवर है ना यह आर्स तो यहां पर हमने लिख दिया माना रिलगाडी की चाल बराबर x km प्रति घंटा अब दूरी क्या दिया हुआ दोस्तों तो यह तो दूरी हमारा कितना चल रहा है 360 km तो लिख देंगे कि 360 km तो यहां पर हमने लिख दिया तथा दूरी बराबर 360 km तो हम पुछें कि जब चाल यक्स km प्रति घंटा था और दूरी उससे जाना था 360 km तो मैं पुछू उस वक्त का समय कितना लगा होगा तो इसलिए यहां पर लिखेंगे समय बराबर समय बराबर तो समय बराबर क्या होता है दोस्तों दूरी बठा में चाल अब अगर देखा जाये तो समय बराबर कितना हो जाएगा तो दूरी तो 360 दिया हुआ है और चाल कितना है यक्स km प्रति घंटा यहां पर रख देंगे यानि प्रारंब में जो समय लग रहा था तिनसो साट बटा में यक्स घंटा के बराबर था अब यहां पर कह रहा है कि यदि यह चाल 5 किलो मेटर प्रती घंटा अधिक होती यहां पर बोल रहा है न कि यदि चाल 5 किलो मेटर प्रति घंटा अधिक होती यहां पर लिखेंगे कि जब चाल जब 5 किलो मेटर प्रति घंटा चाल अधिक होती तो तो हमने यह लिखे दिया कि जब 5 किलो मेटर प्रति घंटा चाल अधिक होती तब जो चाल है दोस्तों वो चाल क्या मिलता तो चाल बराबर पहले था यक्स शुरू में और जब पांच किलोमेटर बढ़ गया प्रति घंटा तो ये यक्स प्लस प्रति घंटा अब दूरी तो उतना ही जाना है है न दूरी में तो कोई बदलाओ नहीं है तो दूरी 360 किलोमीटर ही है न तो मैं पूछना चाहता हूं समय कितना लगेगा अब इसलिए समय बराबर तो अब समय जो लगेगा वो दूरी बटा में चाल दूरी 360 और समय चाल कितना हमारा X प्लस 5 यह हमारा अब समय लग रहा है अब ध्यान देजेगा यहाँ पर कि जब चाल X किलोमेटर प्रति घंटा था तो समय 360 बटा में यक्स लग रहा था अब बोल रहा है कि जब चाल को 5 किलोमेटर प्रति घंटा और बढ़ा दे तो समय क्या लग रहा है एक घंटा कम एक घंटा कम का मतलब यह 10 घंटा ले रहा है तो यह 9 घंटा लेगा यह 4 घंटा लेगा तो यह 3 घंटा लेगा ये 6 गंटा लेगा तो ये 5 गंटा लगेगा है ना कि कहने का मतलब ये वाला समय अधिक लग रहा है किस से इस से ये वाला समय कम है तो यहाँ पर according to question यहाँ पर प्रस्ण से हम लोग लिख सकते है प्रस्ण से वो वाला समय यानि 360 बटा में यक्स जो समय है वो ज़ादा है किस से 360 बटा में x प्लस 5 से लगिन कितना ज़ादे है तो ज़ादा पता लगाने के लिए अब जैसे मैंने बुला कि 5 से 4 अधिक है तो कितना अधिक है? आप बताएंगे 5 में से 4 घटाएंगे तो 1 अधिक है उसी तरह ये वला समय ज्यादा है इस से अभी इसको कैसे पता लगाएंगे तो मैनिस कर देंगे और मैनिस किये तो ये तो बुला है कि एक के बराबर है समझ पारें आप चलिए यक्स और इसका हम सब LCM निकालेंगे तो क्या जाएगा हमारा यक्स इंटू यक्स प्लस 5 इसका गुणा इसमें किजे तो 360 का यक्स में करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों 360 यक्स और 360 का 5 में करेंगे तो मैनिस 360 गुड़े 5 हो जाएगा है ना फिर यह यक्स का 360 में करेंगे तो मैनेस का 360 यक्स और बराबर इधर क्या बचा है एक बचा हुए है अब देखा जाए यहाँ पर तो यह मैनेस का ही यह प्लस का कड़ जाएगा हमारा यहाँ पर बचेगा मैनेस 360 आधर बहस्यूहाँ और यह गुणह करसे है तो यहाँ पर बचा बच़ा गुला कर लेते तो 5,36 एक जीरो तो हमारा तीन हाथ में 5,15 और तीन थीन अठा यह मैनेस में आएगा आप देखे यक्स का झाए इसका बुरा kवरुणा कर लेते हम लोग इसका प्पर्षान का एक में गुना कर लेंगे है न इदर भेज़ देते हैं तो यह भाग में है तो उधर झाइगा तो गुना में तो बराबर यक्स का यक्स में गुना करेंगे तो eksi square 1 का पांच में करेंगे तो पलस 5x यह minus का इधर के है तो पलस का यानी eksi square पलस 5x और ये इधार आएगा तो प्लस का हो जाएगा यानि 18100 बराबर कितना होगे 0 अब देखिए दोस्तों अब इसको तोड़ते हम लोग फेल्टराइजेशन करेंगे तो यहाँ पर देखिए X स्क्वाइर प्लस 45 X में से 40 X अगर घटा दे तो यह बचेगा 45 में से 40 घटाएंगे तो 5 45 का 40 में गुणा करेंगे तो 1800 अगर आपको इसको तोड़ने में अगर डिक्कत आ रहा है तो आप इसका अभाजे गुनन खंड जरूर निकाले 18100 होगा आपको तुरंत कन्फर्म हो अब आगे देखते हैं दोस्तों तो इन दोनों में से क्या कॉमन है तो हमारा कॉमन है दोनों में से यक्स क्या कॉमन है यक्स कॉमन है और क्या बच रहा है हमारा यहाँ पर यक्स बच रहा है यहाँ पर 45 यक्स पलस 45 है ना यहाँ पर दोनों में से क्या common है तो minus का 40 common है अब यहाँ पर क्या बचेगा तो x और यहाँ पर क्या बचेगा minus 45 45 is equal to कितना हो जाएगा 0 यह और यह वाला portion हम लोग एक में रख लेंगे यानि x minus 40 और यह हमारा x plus 45 is equal to क्या हो जाएगा 0 अब तुलना कर देते हैं तो x minus 40 is equal to हो जाएगा 0 इसलिए x बराबर 40 और यहाँ पर x plus 45 बराबर होगा 0 के इसलिए x बराबर minus 45 जो कि possible नहीं है कभी चाल जो है रिडात्मक नहीं हो सकता तो क्या हो जाएगा हमारा धनात्मक में तो 40 km प्रतिगंटा कि 4 बराबर क्या हो जाएगा 40 km प्रतिगंटा यह आप देख सकते हैं तो मिदाई यह वीडियो लेक्चर आपको जरूर समझ में आया होगा और जरूर यूजफूल होगा अगर आप सभी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है और आप वहाँ से प्रेपरेशन अच्छी तरह से कर सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दुस्तो धन्य बाद अगर फिर भी कोई प्राब्लम होता है तो पीछे आगे करके जरूर देखे वीडियो को और फिर भी प्राब्लम होता है तो हमें कमेंट जरूर करें ठीक है मैं आपका जरूर सलूसन करूँगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्य बाद